जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है वो assam rifles के ऊपर है और सबसे पहले आज हम वीडियो में बात करेंगे कि जैसे कि आपको पता है assam rifles के PHYSICAL के admit card आ चुके हैं और आप लोग का जो PHYSICAL है दोस्तों वो जून में स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आज जो हम वीडियो स्टार्ट करेंगे और जिस चीज़ के ऊपर है वो है रेडियो ऑपरेटर वाले। जितने भी कैंडिडेट रेडियो ऑपरेटर के हैं ऑल इंडिया ऑल स्टेट के, तो मैं उन्हें बता दूँ उनका जो CENTRE गया है वो गया है SILCHAR में। तो काफ़ी सारे जो कैंडिडेट है जो, अ, इस टाइम फर्स्ट टाइम जो रैली देखने जा रहे हैं और जो शायद नहीं गए, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी एक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को बता देता हूँ। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज भी हैं कि सर वहाँ कैसे किस प्रकार से जाना है, एड्रेस क्या है और आप लोगों का वहाँ पे रनिंग किस प्रकार से होगी, ट्रैक कैसा है, ग्रुप कितने का बनता है, पूरी मैं जानकारी मैं बताऊँगा, ठीक है। एकदम आपको एक्यूरेट जानकारी बताऊँगा ताकि आप लोग पहले से अपना प्लान डिसाइड कर लें जाने के लिए और आप अपनी तैयारी को किस प्रकार से आप लोग को करना है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि जिन भाइयों का SILCHAR में CENTRE पड़ा हुआ है तो SILCHAR CENTRE आपको कहाँ पे है ये बताता हूँ। SILCHAR आप लोगों को जो है कि दोस्तों गुवाहाटी से डायरेक्ट SILCHAR के लिए ट्रेन मिल जाएगी और SILCHAR में जिस जगह का नाम है दोस्तों वो है मसीमपुर, ठीक है। पूरा नाम बताऊँ तो मसीमपुर मिलिट्री स्टेशन आपको जाना है SILCHAR में, ठीक है, जहाँ पे assam rifles का, अ, मिलिट्री बेस है, assam rifles का कैंप है वहाँ पे, वहीं पे आपका PHYSICAL करवाया जाएगा। दोस्तों मैं पहले बता दूँ बहुत बढ़िया CENTRE है, क्योंकि 2021 में जब मेरा ई एफ एस ट्रेड से जो मैं मैंने भर्ती देखी थी तो दोस्तों मेरा CENTRE SILCHAR में पड़ा था। और SILCHAR दोस्तों बहुत एक अच्छा CENTRE है, बहुत बड़ा भी CENTRE है। प्लस दोस्तों मैं बता दूँ प्लेन एरिया है, ठीक है, प्लेन एरिया है, बिल्कुल भी कोई चढ़ाई नहीं है वहाँ पे, ठीक है। थोड़ी बहुत चढ़ाई है दोस्तों, मैं अगर 100% में बात करूँ तो सिर्फ 100 में से 5% की चढ़ाई है, वो नॉर्मल वाली, ज़्यादा कुछ नहीं है। अब दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों की यहाँ में किस प्रकार का ट्रैक कैसा है। तो दोस्तों आप लोग की यहाँ पे रोड रनिंग होगी, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, वहाँ पे रोड रनिंग होनी है। नॉर्मल है, दो रोड है, सीधी रोड है, आपको र-, उस पर जा कर के आपको ग्रुप बना दिया जाएगा 100 से 150 का, इससे ऊपर का ग्रुप नहीं बनता। उसके बाद दोस्तों आप लोग की रनिंग स्टार्ट करवा दी जाएगी, ठीक है। स्टार्टिंग में दोस्तों आप लोग को 3 किलोमीटर जाना है, 3 किलोमीटर पे आप लोग को वहाँ पे टोकन मिलेगा। टोकन लेकर के दोस्तों आपको वापस 2 किलोमीटर आना है, ठीक है। जैसे आप 2 किलोमीटर आओगे तो वहाँ पे फौजी लोग खड़े रहेंगे आप लोगों को, और वो आप लोगों को टाइमिंग भी बोलते रहेंगे कि आप कितना टाइमिंग बचा है नहीं है, ठीक है। और वहाँ पे आप लोग का रनिंग वगैरह हो जाएगा। रनिंग होने के बाद दोस्तों आप लोगों का पीईटी होने के बाद आपका पीएसटी होगा, PHYSICAL मेजरमेंट हो जाएगा वहाँ पे। जैसे ही आप लोग का दोस्तों PHYSICAL मेजरमेंट हो जाएगा, देन दोस्तों आप लोग का TRADE TEST स्टार्ट हो जाएगा। TRADE TEST क्लियर होने के बाद आप लोग को वहाँ से जो भी है दोस्तों आप लोग को रिटर्न का admit card इशू करके आप लोग को भेज दिया जाएगा। मैं बताऊं दोस्तों आपका PHYSICAL होने के ठीक 12 दिन बाद आप लोग को वहाँ पे रिटर्न एग्जाम ले लिया जाएगा। मतलब जिन कैंडिडेट का 14 तारीख को होने वाला है वहाँ से आप लोग अपना 12 दिन ऐड कर लीजिए। बाकी जिन भाइयों का 16 होने वाला है उनका भी 12 दिन, क्योंकि दोस्तों एक ही दिन में आप लोग का रिटर्न एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा, टाइम ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। तो TRADE TEST और रिटर्न एग्जाम की भी तैयारी साथ साथ करिए। अब दोस्तों आप लोग का कहना है कि, अ, रूम मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो दोस्तों वहाँ पे रूम अवेलेबल है, CENTRE के जस्ट बगल में आपको 150 से 200 के बीच में रूम बहुत मस्त मिल जाएगा, वहाँ पे आप लोग स्टे कर सकते हो वहाँ पे। दूसरी चीज़, अगर आप लोग किसी अदर स्टेट से आ रहे हो, दूर से आ रहे हो, तो आप लोग को डायरेक्ट, डायरेक्ट ट्रेन SILCHAR के लिए नहीं मिल सकती है, तो उसके लिए आप लोग को गुवाहाटी से SILCHAR के लिए ट्रेन मिलेगी। तो आप लोग गुवाहाटी से SILCHAR के लिए ईजिली ट्रेन ले सकते हो, वहाँ से 7 से 8 घंटे का सफ़र है। और आप इजीली SILCHAR जा कर के, SILCHAR से दोस्तों आप लोग को गाड़ी मिल जाएगी, लगभग तीन से चार किलोमीटर दूर है आपका मसीमपुर मिलिट्री स्टेशन, वहाँ तक आप लोग पहुँच जाना। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। और वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना ताकि मैं अब मोटिवेट होकर वीडियो बना सकूँ और अच्छी जानकारी दे सकूँ। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो, अच्छी लगी तो जय हिंद।